ये वचन आज आपके लिए है, प्रभु का आत्मा आज आपसे बात करेगा। इस वचन को ज़रूर सुनना और ध्यान से समझने की कोशिश करना कि जो भी अब आपके साथ चल रहा है उसके पीछे परमेश्वर की एक बड़ी योजना है और उत्तम एक बड़ा प्लान है जिसके द्वारा मतलब परमेश्वर आपको बढ़ाना चाहता है। हमें लगता है कि प्रभु काम नहीं कर रहा, लेकिन प्रभु काम करता है। हमें महसूस होता है कि प्रभु काम नहीं कर रहा, लेकिन प्रभु काम करता है। हमें दिखाई देता है कि प्रभु काम नहीं कर रहा, लेकिन प्रभु काम करता है। लेकिन प्रभु का काम करने का तरीका थोड़ा धीरज से है। धीरजवंत कहते हैं ना कि धीरज का फल मीठा होता है, यह हकीकत है। इसलिए प्रभु का वचन कहता है, धीरजवंत मेरे दीनता से, मेरे धीरजवंत हाथ के नीचे दीनता से बना रहे। एक सही समय आने पर मैं तुझे उठाऊँगा। इसका मतलब प्रभु को पता है कि वो क्या सही समय है, क्या तेरे लिए बेस्ट है, क्या तेरे लिए सही है, है ना। देखो, हो सकता है कि आपकी जो भी परिस्थितियाँ चल रही हैं उसमें परमेश्वर की कोई उत्तम योजना है। अगर गलती हो भी गई थी, कुछ गलती से परीक्षा में पड़े या परीक्षा चल रही थी या शैतान परख रहा है किसी भी प्रकार से, या प्रभु आपको टेस्ट कर रहा है किसी भी एरिया में, ध्यान रखना सब बातों में परमेश्वर आपके लिए भलाई उत्पन्न करेगा। किसी भी एरिया में थे, प्रभु ने कहा है वो परीक्षा में से निकालने का मार्ग निकालता है, परीक्षा में से निकालने के लिए प्लान करता है और परीक्षा में से आपको निकास कराएगा और हर परिस्थिति में आपको संभालेगा, छुड़ाएगा, बचाएगा, उठाएगा। धीरज से उसकी बाट जोना और सिर्फ उसी की ओर ताकना। रोना है तो सिर्फ खुदा के आगे रोना, मनुष्य की ओर मत ताकना। देखो, एक चीज प्रभु में और सिखाना चाहता है, मेन चीज ये है कि हो सकता है घर में, घर में किसी प्रकार की परीक्षाएँ ना हो, घर, घर के द्वारा परीक्षाएँ ना हो रही हो, तो हो सकता है बाहर से हो, हो सकता है बाहर कोई विरोध कर रहा है। अगर बाहर नहीं है तो हो सकता है कलीसिया में से कोई विरोधी खड़ा है। और अगर कलीसिया में नहीं है, हो सकता है फाइनेंस में आपकी जिंदगी में कोई धन को लेकर किसी न किसी प्रकार से आप टूटे हुए हो। अगर लगता है कि धन की कंडीशन भी सब ठीक है तो हो सकता है अपने, अपने लोग नहीं समझ पाए, अपने खून के रिश्तेदार नहीं समझ पा रहे जिन पर हमने भरोसा रखा है। हो सकता है वहां पर भी सब समझ रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं कोई ना कोई खालीपन है, या अकेले हैं, या टूटे हुए हैं, या बिखरे हुए हैं। हर एक परिस्थितियों में धन्यवाद, हमें इस बात का ध्यान रखना है कि धन्यवाद ही रहना है। और दूसरे नंबर पे परमेश्वर आपको और मुझे देख रहा है, परमेश्वर आपको और मुझे देख रहा है, वो हमारे लिए इंतजाम करेगा, रास्ते खोलेगा। जो भी परिस्थितियाँ चल रही, जो भी परीक्षाएँ चल रही हैं, प्रभु को पता है कि तेरी जरूरत क्या है, प्रभु को पता है कि तेरी इच्छा क्या है, प्रभु को पता है कि तेरे लिए क्या बेस्ट है, प्रभु को पता है कि लोगों ने तेरे साथ कैसा व्यवहार किया, तेरी चारों तरफ से परिस्थितियाँ कैसी चल रही, चारों तरफ के दरवाजे बंद हो रखे हैं, इंतजाम नहीं हो पा रहा, रास्ता नहीं खुल पा रहे हैं, ना ही बढ़ पा रहे हैं, ना ही आत्मिक रूप, ना ही आत्मिकता में, ना ही फाइनेंशियली, ना ही स्पिरिचुअली, ना ही सोशली, ना ही फिजिकली, बहुत से एरिया में बढ़ नहीं पा रहे। लेकिन प्रभु को पता है कि तेरे अंदर भूख और प्यास है, भूख और प्यास है, लेकिन कुछ हमें अपने हिस्से का काम करना है, धन्यवादी रहना है और उसके सम्मुख जाना है, बैठना है। हम अपनी संसार की जीवन रूपी दौड़ में दौड़े जा रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, कभी इधर भाग रहे हैं, कभी इधर भाग रहे हैं, लेकिन प्रभु के साथ नहीं बैठ रहे, उसके साथ समय नहीं बिता रहे, उससे नहीं पूछ रहे हैं। जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले एक, एक वीडियो अपलोड की गई थी जिसके अंदर एक ब्रेकर के बारे में बताया गया था। ब्रेकर मतलब अगर हम आसान शब्दों में देखें, जो आपने देखा होगा जब फ्लाईओवर जो होते हैं या जो बड़े हाईवे रोड होते हैं उस पर कोई कभी कोई ब्रेकर नहीं होता। उस पर गाड़ी लगभग 80, 90, 100, 140 के स्पीड में दौड़ती है है ना, उसमें कोई ब्रेकर नहीं होता। लेकिन जहाँ ब्रेकर होता है, ध्यान रखना, जहाँ ब्रेकर होता है वो ब्रेकर का मतलब यह है कि हमें रुक कर धीरज से इस ब्रेकर को पार करना है। अगर हमने स्पीड में पार कर दिया आगे चल हो सकता है कि दुर्घटना हो, क्योंकि ब्रेकर का यहाँ लगना एक बहुत बड़ा कारण है जो अभी समझ में नहीं आ रहा है। हो सकता है आगे बच्चों वाला मैटर हो, कोई स्कूल हो, कॉलेज हो, या कोई ऐसी वैसी जगह हो, गड्ढा हो, या कुछ भी हो सकता है। अगर हम गाड़ी स्लो करके उस ब्रेकर के पास से निकालेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वहां का माहौल क्या है। इसी प्रकार से आज हमें अपनी जीवन रूपी दौड़ में कहीं चाहे किसी भी एरिया में हम दौड़ रहे थे, लेकिन खुदा से हम दूर हो रहे थे, आज हमें रुक कर अपने आप को जांचने की जरूरत है। अपनी जीवन रूपी दौड़ में जो कुछ भी हम कर रहे हैं, जिस भी एरिया में दौड़ रहे हैं, चाहे नौकरी की तरफ, बिजनेस की तरफ, धन की तरफ, काम की तरफ, रिश्ते नातों की तरफ या जिम्मेदारियों की तरफ, किसी भी एरिया में दौड़ रहे हैं, लेकिन हमें यह सोचने की जरूरत है कि हर एक दौड़ के अंदर क्या हमने प्रभु को पहला स्थान दिया है, क्या हम प्रभु की ओर ताक रहे हैं, कहीं हम गलत तो नहीं जा रहे। हमें अपने आप को जांचना है, अपनी स्पीड को धीरा करके, कहीं हम गलत तो नहीं है। अगर गलत है तो आज ये टाइम है कि हम पश्चाताप करके मन फिराकर वापस से एक यू टर्न ले लें, प्रभु के पास फिर से लौट आए, जैसे उड़ाऊ पुत्र परमेश्वर के अपने बाप के पास फिर से लौट आया था जब वो अपने आपे में आया था। इसलिए आज हमें धीरज से दौड़ दौड़नी है, और ताकि हम बीच बीच में अपने आप को जांचते रहे, परखते रहे, कहीं प्रभु मैं गलत तो नहीं चला गया, कहीं मैंने झूठ का मार्ग तो नहीं ले लिया, व्यभिचार का मार्ग तो नहीं ले लिया, कहीं मैंने लालच का मार्ग तो नहीं लिया, कहीं मैं घमंड तो नहीं करने लगा, कहीं मैंने कोई गलत मार्ग तो नहीं ले लिया, कहीं मैंने वो तो नहीं किया जो तेरी दृष्टि में बुरा था, कहीं मैं उस मार्ग पे तो नहीं चलने लग गया जो तेरी दृष्टि में बुरा था। तो मेरे भाई और बहनों, जैसे ही वो अपनी दौड़ में दौड़ रहा था एक उड़ाऊ पुत्र, लेकिन जब उसको ठोकर लगी तब उसको समझ में आया। लेकिन आज बहुत से ऐसे थे जिनको ठोकर खाने का मौका भी नहीं मिला था। आज हमारे पास मौका है कि हम अपनी गलती को माने और छोड़ें, फिर से मेरे भाई और बहनों पीछे दौड़, पीछे लौट कर आए प्रभु के पास, पश्चाताप करें, अपनी गलती को माने, फिर से एक नई शुरुआत करें और धीरज से जो भी काम कर रहे हैं हम धीरज से करें, वचन को सामने रखते हुए, ताकि हम, अगर हम कहीं गलत थे तो हम करेक्ट हो सके। वचन से अपने आप को जांचें, मौका दे, प्रभु के साथ समय बिताएं, प्रभु के लिए समय निकालें। आमीन। प्रभु आपके लिए मार्ग निकालेगा, वो आपके लिए इंतजाम करेगा, वो आपके लिए रास्ते खोलेगा, वो आपको ब्लेस करना चाहता है, आपको इस्तेमाल करना चाहता है, आपको आशीषित करना चाहता है। आपको नहीं सुनेगा तो किसको सुनेगा, आपको नहीं बचाएगा तो किसको बचाएगा, आपको नहीं छुड़ाएगा तो किसको छुड़ाएगा, आपको नहीं उठाएगा तो किसको उठाएगा, आपको उन्नति तरक्की प्रॉस्पेरिटी नहीं देगा तो किसको देगा, आपको चंगा नहीं करेगा तो किसको करेगा। उसने आपके लिए जान दी है, उसके पास आपके लिए अभी भी एक बहुत बड़ा प्लान है। आप धीरज से उसकी बाट जोएं, कैसी भी परिस्थिति है उसके साथ समय बिताएं, आपकी जिंदगी का खालीपन खत्म होने लगेगा, आप भरने लगोगे उसके अभिषेक से, आप अगुवाई में चलोगे, गलत लोगों से, गलत संगति से, गलत परिस्थितियों से आप बचोगे, परीक्षा में पढ़ने से बचोगे, आप गिरने से बचोगे, आप, आप बुराई से बचोगे, और आप देखना आप ब्लेस होते जाओगे। आप महसूस करोगे कि हाँ प्रभु जो मेरे साथ हुआ ये मेरे साथ अच्छा ही हुआ, ताकि मैं तेरी विधियों को, तेरी योजना को जान सका, समझ सका। हाँ प्रभु धन्यवाद उन परिस्थितियों के लिए जिसके कारण आज मैं मजबूत हुआ, जो मुझे तोड़ रही थी और टूटने के बाद आज मैं मजबूत होने लगा हूँ, आज मैं जान गया हूँ। परमेश्वर धन्यवाद उस टूटेपन के लिए, उन लोगों के लिए जिनके द्वारा तूने मुझे तोड़ा। आज मैं मजबूत हो गया, आज मैं दूसरों के आंसू पोंछने वाला बन गया। आमीन। प्रभु को मौका दे और धीरज धरे, अगर आपको इस्तेमाल होना है, अगर आपको बढ़ना है, अगर आपको बड़े लेवल पर जाना है और बड़े लेवल पर काम करना है, बड़े बड़े मिरेकल्स करने हैं, बड़े बड़े चमत्कार करने हैं, बड़ी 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 गवाहियां देनी है, लोगों के आंसू को पोंछना है, बपतिस्मा देना है, लोगों को प्रभु के निकट लेकर आना है, लोगों के उद्धार करना है, खुद बचना है, औरों को बचाना है, वरन वो सब कुछ बड़े बड़े काम जो प्रभु आपसे मुझसे चाहता है, तो कई बार परमेश्वर तोड़ता है। ध्यान रखना, उसने मूसा को तोड़ा था, दाऊद को तोड़ा था, परमेश्वर परमेश्वर ने बड़े बड़े नबियों को तोड़ा। ध्यान रखना, ये परमेश्वर की आशीष और उसके अभिषेक में बढ़ने का एक तरीका है, उससे उससे भरपूर होने का तरीका है। ध्यान रखना, तब हम उस चीज की अहमियत समझ पाते हैं, तब उसको हम संभाल संभाल पाते हैं, तब उसकी उस ब्लेसिंग की, उस अभिषेक की कदर कर पाते हैं। अगर हमें वो बिना टूटे मिल जाए ना तो हो सकता है हम कदर ना करें, हो सकता है कहीं हम अपना नाश ना कर ले। इसलिए कुछ चीजें ऐसी होती है जिसमें हमें उसके उस प्रोसेस से गुजरना जरूरी है। अपने आप को प्रभु के हाथों में दे। प्रभु के हाथ में आपके लिए एक उत्तम योजना है। प्रभु को काम करने दे, वो आपकी जान नहीं लेगा। उसकी सुनने की कोशिश करें। आमीन। प्रभु आशीष आप सभी को। जय मसीह।